जय हिंद। दोस्तों, क्या आप रनिंग करने जाते हैं या कोई स्पोर्ट्स वर्कआउट करने जाते हैं तो आप अपना वर्कआउट को बीच में ही छोड़ देते हैं। आप बहुत ज़्यादा थका थका महसूस करते हैं। थका थका आप इसलिए महसूस करते हैं क्योंकि आपके बॉडी में ENERGY रहता ही नहीं। जब ENERGY रहेगा नहीं तो आप वर्कआउट पूरा कंप्लीट नहीं कर पाओगे। अब ENERGY कहाँ से आएगा? diet से। तो आज का वीडियो यही है कि आपको रनिंग से पहले किस तरह का diet लेना चाहिए, diet लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्या क्या चीज़ है, आपको सारा कुछ बताएंगे। सुबह जो वर्कआउट करते हैं उनके लिए बताएंगे, शाम जो वर्कआउट करते हैं उनके लिए बताएंगे। तो ये वीडियो पर बने रहिए, वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले वहाँ से स्टार्ट करते हैं जब आप सो के उठते हैं तो आपको क्या करना है, एक गिलास पानी ले लेना है, ल्यूक वार्म, हल्का सुसुम होना चाहिए, और उसके साथ आपको गुड़ का प्रयोग करना है, जैगरी। गुड़ का बहुत ज़्यादा फ़ायदा है एक स्पोर्ट्स पर्सन को। इससे क्या होता है कि आपका बॉडी में जो ENERGY की कमी रहती है उसको दूर भगाता है, या आपका बॉडी में आयरन की जो कमी है उसको दूर भगाता है, या आपका डाइजेशन का जो प्रॉब्लम है, सुबह सुबह अगर आप इसको लेते हैं तो ये आपका पेट साफ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, ये आपके ब्लड को प्योरीफाई करने में हेल्प करेगा, खून को साफ, जो आपके खून में जो भी गंदगी है उसको साफ करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आपके बॉडी में अगर खून की कमी है, आपको एनीमिया है तो उससे भी लड़ने में हेल्प करेगा। एनीमिया में यह होता है कि हमारे बॉडी में जो रेड ब्लड सेल्स होती है उसकी काउंट कम हो जाती है, जिसके कारण हम बहुत ज़्यादा थका थका महसूस करते हैं और अपना दिन भर का एक्टिविटी को अच्छे से परफॉर्म नहीं करते हैं। यह आपका इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करेगा, जो भी बाहर से बैक्टीरिया वायरस आती है उससे लड़ने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा और आपके वर्कआउट के दौरान आपको ENERGY पहुंचाता रहेगा। इसमें कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट रहता है जो कि आपको लॉन्ग टर्म तक ENERGY देता है, जो आपको अपने वर्कआउट करने में बहुत ज़्यादा मदद करवाएगा। और साथ ही साथ अगर आप इसको रेगुलर प्रयोग करते हो तो मात्र तीस दिन में आपको बहुत अमेजिंग बेनिफिट देखने को मिलेगा। ये आपके स्किन पे भी ग्लो लाने में हेल्प करता है। तो ये हो गया हमारा पहला diet टिप्स जिसको आप फॉलो करना है सुबह उठते के साथ ही। अब हम बात करते हैं कि जब आप ग्राउंड जाने वाले रहते हैं तो उससे पहले आपको क्या खाना है जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। कुछ खाना भी है कि नहीं खाना है। बहुत सारे धावक ऐसे हैं, मेरा खुद का भी एक्सपीरियंस है कि मैं कुछ समय तक बहुत कुछ नहीं खाता था, ठीक है। बहुत सारे ऐसे भी धावक हो कि सुबह वर्कआउट करने जाते हैं खाली पेट, उससे उनको कोई दिक्कत नहीं होता। इसलिए नहीं होता क्योंकि उनका दिन भर का जो diet होता है वो बढ़िया होता है, इसके कारण उनको कोई तकलीफ नहीं होती, उनका मसल्स लॉस नहीं होता, बहुत ज़्यादा शरीर वीक नहीं होता है। तो आप ये भी कर सकते हैं, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपका एक घंटे से ज़्यादा वर्कआउट चलता है, ठीक है, आप लंबा रनिंग बहुत ज़्यादा करते हो, आप इंटेंस वर्कआउट बहुत ज़्यादा करते हो, बहुत ज़्यादा रेपिटेशन लगा रहे हो, तब आपको कुछ खाने की ज़रूरत यहाँ पर पड़ेगी। तो आप वहाँ पर क्या कर सकते हो, दो से तीन खजूर का प्रयोग कर सकते हैं। खजूर एक बहुत ही बढ़िया नेचुरल स्वीटनर है जो कि आपका ENERGY को बढ़ा के रखने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, साथ ही साथ आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और जब आप वर्कआउट करते हैं तो उस दौरान आप जब बहुत ज़्यादा थका थका महसूस करते हैं उससे लड़ने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। मात्र बीस से पच्चीस दिन जब आप खजूर का प्रयोग कर लेते हैं तो आपके बॉडी में बहुत ज़्यादा ड्रास्टिक चेंज आ जाएगा और आप इसको खुद ब खुद महसूस भी कर पाओगे। और खजूर के साथ साथ आप एक केला का भी प्रयोग कर सकते हैं। केला एक बहुत अच्छा कार्बोहाइड्रेट का स्रोत है जो कि आपका ENERGY को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है और जब आप वर्कआउट करते हैं तो उस दौरान आपको अंदर से ENERGY पहुंचाता है। आपका जो भी एम रहता है, आपका जो भी गोल रहता है, उस गोल को अचीव करने में केला आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और केला में अच्छे मात्रा में पोटासियम होते हैं जो कि आपका मसल्स क्रैम्प जो आता है बार बार उससे फाइट करने में आपको हेल्प करता है। विटामिन बी सिक्स ट्वेल्व रहते हैं जो कि आपका ENERGY लेवल को बढ़ा के रखता है। तो आप केला का ज़रूर प्रयोग कीजिए। केला एक स्पोर्ट्स पर्सन के लिए वरदान है, ठीक है। तो आप केला का ज़रूर प्रयोग कीजिए, आपको ENERGY बढ़ा के रखने में भी हेल्प करेगा और साथ ही साथ आपका बॉडी में जो कमजोरी है उससे भी लड़ने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तब अब हम बात करते हैं, ये आपका दो टिप्स हो गया।
अगर आप ये दोनों को भी नहीं लेना चाहते हैं तो आप सिंपल क्या कर सकते हैं, एक कप कॉफ़ी पी के जा सकते हैं। कॉफ़ी आपको क्या करेगा कि आपका माइंड को अलर्ट कर देगा, आप फोकस अच्छे से कर पाओगे। ये आपके बॉडी में इस तरह से काम करेगा, इस तरह से बिजली लगी, आपको सुबह सुबह ऐसा लगे कि आप सुबह उठे, आपको कोई एक झाँप दे दिया, आपका पूरा एकदम नींद खुल गया, तो उस टाइप से आपको फीलिंग होगा। और उस समय आप क्या कर पाओगे, वर्कआउट बढ़िया से कर पाओगे, फोकस अच्छे से कर पाओगे, आपका मेटाबॉलिज्म रेट तेज़ हो जाएगा, आपका बॉडी का फंक्शनिंग बहुत अच्छा हो जाएगा, जिसके कारण आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छे से निखर के आएगा और आप अपना बेस्ट दे पाओगे। बेस्ट देना मतलब ये होता है कि आपके बॉडी का जो हंड्रेड परसेंट है, आपको वर्कआउट के बाद लगना चाहिए कि हाँ मैंने आज वर्कआउट में अपना बेस्ट दिया है, इस वर्कआउट से मेरा इंप्रूवमेंट जरूर आएगा। तो ऐसा वर्कआउट कराने में कॉफ़ी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और आपको पता होगा कॉफ़ी से रिलेटेड मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ और ऊपर आई बटन में भी देखो इधर उधर कहीं पे आ रहा होगा, तो आप एक बार जाके चेक कर लेना, वहाँ पर डिटेल समझाऊँ उसका क्या फ़ायदा है, उसका क्या नुकसान, उसको किस तरह से प्रयोग करना चाहिए, किस तरह से नहीं प्रयोग करना चाहिए और उसके पीछे क्या अफवाह है, ठीक है। तो ये कुछ टिप्स हो गए आपको जो फॉलो करना। अब जब बात आई कि आप जब ग्राउंड गए तो आप ग्राउंड में क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर आप जब आपका गला बहुत ज़्यादा सूखता है, आपको लगता है गला मेरा एकदम कंठ सूख चुका है, उस समय आपको ENERGY की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, 250 से 300 एम एल वाटर ले लें और उसमें आप आधा से एक चम्मच शहद मिला सकते हैं और साथ में नींबू मिला सकते हैं। उसको अच्छे से घोल लें और उसको वर्कआउट के दौरान बीच बीच में पीते रहें। आपके बॉडी में जो भी आपको ENERGY की कमी रखती है, आपके बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट्स डिप्लीट होते हैं, उससे फाइट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो ये आपको समझ में आ गया, मैंने आपको सुबह उठने से लेकर ग्राउंड में वर्कआउट तक का सारा कुछ बता दिया। अब हम बात करते हैं शाम के लिए, जो लोग शाम में प्रैक्टिस करते हैं वो क्या कर सकते हैं, और सुबह वाला को तो मैंने आपको बता ही दिया। देखिए होता क्या है, आपका जो भी एम है, चाहे आपका इंडियन आर्मी एम है, चाहे डिस्ट्रिक्ट स्टेट नेशनल एम है, चाहे और भी कोई FITNESS गोल है, आप वेट लॉस करना चाहते हैं, वेट को गेन करना चाहते हैं, तो वहाँ पर diet का एक बहुत अच्छा रोल होता है। अगर आप diet अच्छा नहीं लेते हैं, आप diet उस हिसाब से नहीं लेते हैं, तो आप कितना भी वर्कआउट कर लो, पता है आपको रिजल्ट क्या होने वाला है। तो आजकल का diet आपको पता ही है, आजकल का diet कैसा है। इसी कारण होता है कि आप वर्कआउट, बहुत लोग प्री वर्कआउट भी ले लेते हैं, फिर भी उनका परफॉर्मेंस नहीं आता, क्योंकि उनका ओवरऑल diet अच्छा ही नहीं है। ओवरऑल diet को अच्छा करने के लिए आपको मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दोनों पे अच्छे से फोकस करना पड़ेगा। मैक्रो जनरली लोग ले लेते हैं, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एंड फैट। जहाँ बात आती है माइक्रो की, तो वहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ी हो जाता है, उतने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हम अपने बॉडी को नहीं पहुँचा पाते जितना ज़रूरत होती है। तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, सप्लीमेंट ऐड कर सकते हैं, मल्टीविटामिन सप्लीमेंट। मल्टीविटामिन सप्लीमेंट एक ऐसा सप्लीमेंट है जिसको सभी कोई उपयोग कर सकता है। और आप कौन सा मल्टीविटामिन उपयोग कर सकते हो, अगर आप मेरा मानोगे तो आप HkVitals का मल्टीविटामिन उपयोग कर सकते हो। इसमें आपको 33 बहुत ही ज़रूरी विटामिन एंड मिनरल्स मिल जाते हैं जो कि आपके बॉडी के ऑप्टिमम फंक्शनिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। जैसे कि विटामिन ए हो गया, विटामिन बी हो गया, विटामिन सी हो गया, आपका कॉपर हो गया, आयरन हो गया, आपका जिंक हो गया। ये सारे चीज़ का अलग अलग फंक्शनिंग है जो कि आपका ओवरऑल स्पोर्ट्स परफॉर्मेंस में, आपका ओवरऑल लाइफ स्टाइल को अच्छा करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो आप इसका प्रयोग जरूर कर सकते हैं। और ये पिछले 10 साल से बहुत ज़्यादा ट्रस्टेड और बहुत ज़्यादा फेमस मल्टीविटामिन एक सप्लीमेंट है जिसको आप प्रयोग कर सकते हैं, जो कि आपके हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट पहुँचाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है जो कि हम अपने बॉडी को अच्छे से नहीं दे पाते हैं। क्यों नहीं दे पाते हैं? आजकल का खाना आपको पता ही है और भाग दौड़ वाला ज़िंदगी बहुत ज़्यादा मिलावट है और इधर हम लोग अच्छे से फोकस नहीं कर पाते हैं। तो आप यहाँ पर एक अच्छा मल्टीविटामिन को ऐड कर सकते हैं जो कि HkVitals मल्टीविटामिन आपके लिए बेस्ट रहेगा। और आप दिन भर में इसका एक टैबलेट उपयोग कीजिए, नाश्ते के बाद उपयोग कीजिए, जो कि आपका ओवरऑल डे का जो शेड्यूल है उसमें आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अब हम बात करते हैं जो लोग वर्कआउट करते हैं शाम में, जिनका मेन वर्कआउट चलता है शाम में। सुबह वाला का तो मैंने आपको बता दिया, अब शाम में। शाम में आप क्या कर सकते हैं, शाम देखिए आप दिन भर जो खाना खाते हैं वो एनर्जेटिक तो आपका हल्का रहता ही है। मेन चीज़ होता है सुबह। सुबह हमारे बॉडी में ग्लाइकोजन स्टोर होता है, वो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। जब हमने सुबह से खाया हुआ खाना खाया हुआ खाया हुआ है तो अभी शाम में हमारे पास ENERGY ऑलरेडी रहता है। बहुत लोगों को शाम में प्रैक्टिस करने से बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ भी महसूस होता है कि शाम में लगता है कि मैं परफॉर्मेंस अच्छा दे पाता हूँ। वो इसलिए लगता है क्योंकि आप सुबह से खाए हुए रहते हैं, आपके बॉडी में ENERGY रहती है, आपका बॉडी में जो ग्लाइकोजन स्टोर होता है, जब आप खाना खाते हो वो खाना डाइजेस्ट होता है, फिर वहाँ से जो आपका ENERGY निकलता है वो आपके खून में जाता है और आपके बॉडी में ग्लाइकोजन बन के स्टोर रहता है। और जब आप वर्कआउट करते हो तो उसी वर्कआउट में वो ख़त्म भी होता है। देखिए एक छोटा सा टिप्स मैं आपको और शेयर करने जा रहा हूँ कि जब आप वर्कआउट से पहले जो diet लेते हैं तो उसमें आपका कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा रहना चाहिए, प्रोटीन हल्का कम रहना चाहिए और साथ-साथ आपका फैट और फाइबर है वो एकदम ना के बराबर होना चाहिए, ठीक है। लेकिन अब जब बात करते हैं वर्कआउट के बाद का तो सेम उल्टा हो जाता है, प्रोटीन ज़्यादा चाहिए, कार्बोहाइड्रेट थोड़ा कम चाहिए और उससे कम चाहिए फैट और आपका फाइबर। तो ये बात आपको ध्यान रखना, ये सारी चीज़ आपको फॉलो करना है। अब जब बात आ गई शाम की, शाम का जब आप वर्कआउट करने जाते हो तो कम से कम उससे एक घंटा पहले आप क्या ले सकते हो, केला, ठीक है। अगर आप केला नहीं लेना चाहते हो तो आप दही या शकरकंद का कॉम्बिनेशन प्रयोग कर सकते हो, शकरकंद स्वीट पोटैटो, इसमें भी कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट रहता है जो आपको लॉन्ग टर्म तक ENERGY देता रहेगा और आप वर्कआउट में धुआँ मचाते रहोगे। अगर आप दही के साथ शकरकंद नहीं ले सकते तो आप आलू ले सकते हो, ठीक है। इन तीनों में से किसी एक चीज़ का प्रयोग करके जा सकते हो, या फिर आप ओट्स ले सकते हो, दलिया ले सकते हो, या फिर बहुत लोगों का कमेंट ये भी आता है कि भैया मैं वर्कआउट से पहले पीनट बटर लेके जाता हूँ और ब्रेड लेके जाता हूँ। ये आपका तभी फ़ायदा करेगा जब आप इसको एक से डेढ़ घंटा पहले लोगे, क्योंकि ये डाइजेस्ट ही नहीं हो पाएगा, आपका बॉडी में ENERGY दे ही नहीं पाएगा। तो कम से कम इसको एक से डेढ़ घंटा पहले लीजिए, दो घंटा पहले लीजिए, तब आपको बेनिफिट पहुंचाएगा। और अगर आप ऐसा चाह रहे हैं कि कुछ ऐसा चीज़ बताया जाए जो कि 25-30 मिनट पहले भी लिया जाए तो आपके बॉडी में ENERGY प्रोवाइड करने लगेगा, आपको वर्कआउट में बहुत ज़्यादा हेल्प करे, तो आप कॉफ़ी ले सकते हो फिर से, या फिर कोई फ्रूट जूस ले सकते हो। और फ्रूट जूस में भी अगर आप बीट जूस लेते हो तो सोने पर सुहागा है। बीट जूस क्या करता है, आप एक बेस्ट प्री वर्कआउट का वो काम करता है, वह आपके नस को खोल देता है, उसमें नाइट्रिक ऑक्साइड रहता है जो कि आपके नसों को खोल देता है, खून ज़्यादा जा पाता है, जिसके कारण आपका बॉडी अच्छे से परफॉर्म कर पाता है। तो आप इन सारी चीज़ों का प्रयोग कर सकते हो। लेकिन जहाँ बात आई पीनट बटर, ओट्स, दलिया, शकरकंद, दही, ये सारी चीज़ आप डेढ़ घंटा से दो घंटा पहले लोगे तभी जाकर आपका वर्कआउट के दौरान ENERGY पहुंचाएगा। और ये कोई फिक्स नहीं कि एक घंटा चाहिए या डेढ़ घंटा चाहिए, किसी किसी का मेटाबॉलिज्म रेट तेज़ होता है, किसी किसी का डाइजेशन फास्ट होता है, तो एक घंटा में भी असर दिखने लग सकता है, लेकिन किसी किसी का डेढ़ घंटा भी लग सकता है। तो कम से कम एक घंटा दस मिनट, एक घंटा पंद्रह मिनट पहले आप ये सारे चीज़ लें, तब जाकर आपको बेनिफिट पहुंचेगा। आप वर्कआउट जब करने जाते हो तो आप वहाँ पर चॉकलेट उपयोग कर सकते हो, ठीक है। ऐसा चीज़ सिंपल कार्बोहाइड्रेट जो कि छोटा-छोटा चीज़ है, हनी का प्रयोग कर सकते हो। देखे होगे आपने बहुत ज़्यादा एथलीट को कि हनी चाट के रनिंग करते हैं, तो उससे आपको तुरंत ENERGY मिलता है जो कि आप वर्कआउट के दौरान लगा सकते हो, आप अपना बेस्ट ला सकते हो। और साथ ही साथ आपको इस बात का ध्यान रखना है कि खाना का तो हो गया, लेकिन जहाँ बात आ गई पीना का, तो बहुत लोग क्या करते हैं, पानी ही नहीं पीते। खाना खाइएगा और आप पानी नहीं पीजिएगा तो वो भी आपके लिए दिक्कत है। अगर आप अपने बॉडी को प्रॉपर तरीका से हाइड्रेट नहीं रखिएगा तो आप रिजल्ट नहीं ला पाएगा, आपके बॉडी में ENERGY रहेगा ही नहीं रहेगा, ठीक है। तो आप पानी भी ज़रूर अच्छे से पीजिए, पानी का कमी नहीं होने दीजिए। बस इतना ध्यान रखिए कि आपका टॉयलेट, आपका जो यूरिन है वो पीला नहीं होना चाहिए। जब पीला हो रहा तो यह संकेत है कि आपके बॉडी में पानी की कमी है, तब आप पानी की कमी को पूरा कीजिए और पानी की कमी को आप पूरा हमेशा करते रहिए, ठीक है। तो दोस्तों यही छोटा सा वीडियो था। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, मुझे लगता है पसंद आया हो क्योंकि मैंने अपना हंड्रेड परसेंट लगाने की कोशिश की है, तो वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके आप ज़रूर बताइए वीडियो कैसा लगा और आप किस टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो चाहते हैं, ठीक है। तो दोस्त मिलता है आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय, शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद, भारत माता की जय।